शेर चीता भालू हाती जैसे बड़े जानवर तो सभी ने देखे ही हैं और इनके बारे में काफी कुछ सुना भी होगा लेकिन दोस्तों क्या आपने ऐसे जानवर देखे हैं जिनकी लंबाई और उचाई को इंच में मापा जाता है अगर नहीं देखा तो हम बता देखी दु चोटे चोटे जीव भी इस धरती पर हैं दोस्तों आज हम जानेंगे दुनिया के पांच सबसे चोटे जानवरों के बारे में दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए आये हैं तो मैं आपको बता दू कि इस वीडियो को बनाने में काफी महनत लगी है आपको सब्सक्राइब करने में सिर्फ एक सेकंड लगेगा प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब करके अपना सायोग जरूर दे दोस्तों नंबर फाइब पे आता है इस गोडे पर तो आप सवार नहीं हो सकते लेकिन हाँ नन्यमने बच्चे इस जानवर के साथ खेलना जरूर पसंद करेंगे इससे म प्रिटेन के निव हैंशायर में जन में इस नन्यमने से घोडे के मालिक ने इसका नाम आइंस्टैन रखा है और इस छोटे से घोडे में बोने होने का कोई भी संकेत नहीं मिला है जबकि दुनिया में और भी ऐसे छोटे घोडे हैं जो बोने हैं ये दुनिया का सबसे की उचाई लगभग डेड़ फुट है और इसका वजन करीबन 21 किलो तक का है अब नंबर चार पर आता है इस मॉलेस्ट मॉंकी हम आपको जिस नन्ने से खुबसूरत बंदर के बारे में बताने जा रहे हैं वो सिर्फ आपके एक उंगली के बरावर है जिसका नाम है पिगमी म काफी छोटा होता है ये बंदर जादा से जादा 7 इंच तक ही बढ़ते हैं और इनका वजन करीबन 100 ग्राम तक होता है इनकी पूँच 8 इंच लंबी होती है ये बंदर दिखने में तो बहुत ही प्यारे और सीधे साधे लगते हैं लेकिन ये बहुत ही इंटेलिजेंट और थोड़े गुस्से वाले होते हैं बहुत ही मुश्किल से मिलने वाले इस बंदर के लिए लोग भारी से भारी कीमत देने को त्यार रहते हैं नमबर थरी पर आता है इस मॉलेश डॉग मिली पोर्टोरिगों में एक ऐसा प्यारा सा कुत्ता भी मौजूद है जिसे नन्ने आकार के कारण विश्व का सबसे छुटा कुत्ता घुशित किया गया है ये ची हुआ हुआ प्रजाती का कुत्ता है मिली नाम के इस कुत्ते के सरीर की उचाई सिर्फ 3.8 इंच है और इसका वजन सिर्फ 500 ग्राम है पैदाइस के समय ये मिली इतना छोटा था कि ये एक चमच में ही आ जाता था बलकि बड़ा होने के बाद ये अब लेडिस पर्स कोट याज किसी जेम में आसानी से आ जाता है गिनीज वर्ल रिकॉर्ड में इसे दुनिया के सबसे छोटे कुत्ते के रूप में शामिल कर लिया गया है अब नंबर दो पर आता है इस मॉलेश्ट माउस ये दुनिया का सबसे छोटा चुहा है जिसे रोडेंड भी कहा जा सकता है इस चुहे का नाम है ड्वार्ज थ्री ट्वायर जर्बोया ये दुनिया में सिर्फ रेगिस्तानी इलाकों में ही पाय जाते हैं ये पूरी तरह बढ़ने के बाद भी यानि कि ये सिर्फ साड़े चार संटीमेटर थी बढ़ पाते हैं लेकिन इनकी पूँच इनके शरीर से काफी बढ़ी होती है जिनकी लंबाई बेहदी खुब्सूरत है और साथ में ये काफी फुर्दीला भी होता है ये चुहे दो साल तक ही जीते हैं ये दुनिया में काफी कम ही पाय जाते हैं जिसकी वज़े से लोग इसे पालने के लिए मूँ बोली कीमत देने को त्यार रहते हैं दोस्तो अब नमबर वन पर आता हैं जो सिर्फ चीटी के ही बराबर होते हैं तो पक्का आप इसे जोटी समझेंगे लेकिन दोस्तो ये जोट बिलकुल भी नहीं है लेकिन दोस्तो कुदरत ऐसा भी जूबा दिखाता है जिसको देख कर आप भोचके रह सकते हैं माडा गासकर में पाया जाने वाला ये गिर गिर दुनिया का सबसे छोटा रेप्टाइल जीव है इसका नाम है ब्रुकेसिया माइकरा इनकी लंबाई केवल एक इंची होती है और इनका वजन सिर्फ 0.20 ग्राम तक होता है ये सिर्फ जमीन के पत्तों के बीच ही रहते हैं और सिर्फ चीटियां ही खाते हैं ये छोटा अभी है इस दुनिया में और भी कई ऐसे जीव हैं जिने अभी खोजा जाना बाकी है दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब न और वो है हमारी दुनीया से कोंटक्त में भी है और जल्दी ही बहारी दुनीया से उनके अच्छे संबंद में बने रहते हैं जब भी कोई ट्यूरिस्स्ट maintaining देखने जाता है तो यह अपने डांस से सभी ट्यूरिस्ट को लौह देते हैं यह डान सही नहीं यह इनकी संस्क्रिती भी है यह अपनी संस्क्रिते को बनाई रखने के लिए हमेशा कोई न कोई कारेकरम करते रहते हैं दोस्तो अगर आपको आदिवासियों के बारे में और कुछ भी जानना है तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को जरूर दबाते हैं अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हमारी आने वाली अगली वीडियो आपको नहीं मिलेगी दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर देके जाना मैं मिलता हूँ आपको नेक्ट वीडियो में होके बाए